Hello friends, welcome to my YouTube channel. तो अब हम आ गए हैं अपने ताई जी के यहाँ पे, जो कि हम कल तैयारी थोड़ी बहुत करके चले गए थे। जो छठ मैया है वो हम लोग आज ही बनाएंगे। तो मैं, मेरी मामी और मामी के बच्चे और मम्मी हम सब आए थे। तो हम आ गए हैं, अब छठ मैया बनाएंगे। उससे पहले मम्मी और जो सूरज भगवान को दिया जाता है उसकी तैयारियाँ कर रही थी, क्योंकि ताई जी के यहाँ दो छोटे छोटे बच्चे हैं और वो बहुत परेशान कर रखे थे, तो ताई जी ज़्यादा काम नहीं कर पाई थी। इसलिए जब मम्मी गई, उसके मम्मी के जाने के बाद ही बहुत सारा काम हुआ। तो ये अर्घ हमारा जो भी था, चीज़ें जो भी चीज़ें थी हमने लगा ली थी, जिसमें हमें फल फूल मिठाई जो जो चीज़ छठ मैया को चढ़ती है वो सबने रख लिया था। और इस टाइम पे घर की लाइट भी भाग चुकी थी और इन्वर्टर ख़राब हो गया था, तो इसलिए साफ साफ फ़ोटो नहीं आ पा रही है। तो ये मम्मी और ताई जी अर्घ की तैयारियां कर रही हैं, क्या क्या चीज़ें चाहिए, कैसे कैसे चाहिए, सब कुछ रख रही हैं। इस टाइम अर्घ जो अर्घ दिया जाता है उसमें बहुत सारी छोटी छोटी चीज़ें होती हैं जो कि हमें याद करनी पड़ती हैं ताकि छठ मैया नाराज़ ना हो जाए। इसलिए छोटी छोटी चीज़ें हम ये लोग याद करके और उसको ध्यान से रख लेते हैं। तो अभी ताई जी ने पहली बार छठ किया था, तो ताई जी के पास पीतल के जो सूप होते हैं वो नहीं थे, इसलिए हमने मिट्टी के सूप लाए थे, इसलिए कुछ में कुछ सूप मिट्टी के थे, देख सकते हैं। तो हम ताई जी जिसमें जल में खड़ी होंगी, तो यहाँ पे तो कोई नदी पोखरा नहीं है, तो हम लोग छत पे ही करते हैं। तो जिस जल में खड़ी होगी वो हम इसमें भरेंगे। तो इसमें हम हवा भर रहे थे, जो कि हमें बहुत ज़्यादा दिक्कत हुई थी इसमें हवा भरने में। बहुत देर तक हम इसमें हवा भरते रहे, भरते रहे, भरते रहे, तब ले दे के थोड़ा सा ही फूला था, ज़्यादा तो नहीं फूला था, बस काम चलाओ हो गया था। उसके बाद हम चल दिए थे छठ मैया को बनाने के लिए, जो कि हमने ईंट ली, मिट्टी तो थी हमारे पास, मिट्टी ली, पानी लिया, उसके बाद हमने छठ मैया बनानी शुरू करी। छठ मैया को बनाने में जितना मज़ा आता है इतना और कोई काम करने में नहीं आता। बहुत इजी और बड़ा मज़ा आता है, मुझे तो बहुत मज़ा आता है छठ मैया को बनाने में, तो इसलिए मैं छठ मैया बनाने बैठ गई थी। और पर्सनली ताई जी ने यही बोला था कि छठ मैया तू बनाना, क्योंकि जो हम घर पे भी छठ मैया बनाते हैं तो बड़े सुंदर बनाते हैं हम। तो वहाँ पे इतनी चीज़ें तो नहीं मिल पाई थी, प्लस हवा भी बहुत ज़्यादा चल रही थी, जो भी हम डेकोरेशन कर रहे थे छठ मैया की वो सब उड़ जा रही थी। इसलिए थोड़ा मोड़ा जो भी हमसे हो चुका, मतलब हो सकता था, उतना हमने बेस्ट करने की कोशिश करी थी कि छठ मैया बहुत सुंदर दिखाई दे। तो हम ये ईंट ले लेंगे, उसके बाद हम छठ मैया बनानी शुरू करेंगे।
पहले हम नीचे तीन ईंट रख लेंगे, उसके ऊपर दो ईंट रख लेंगे, उसके ऊपर हम एक छोटी सी ईंट रखते हैं ताकि वो अच्छे से एक शेप में मतलब लगे कि हाँ भाई भगवान है। और इसमें पहले हम ज़्यादा गीली मिट्टी नहीं लगाएंगे, हम पहले इसमें ज़्यादा सूखी मिट्टी लगाते हैं ताकि वो बिल्कुल लेवल में आ जाए। उसके बाद गीली मिट्टी का थोड़ा बहुत हाथ मार देते हैं ताकि वो बिल्कुल फ्रेश दिखाई दे, कोई दरार उसमें ना दिखाई दे। तो इसलिए पहले हम थोड़ी टाइट मिट्टी का इस यूज़ करते हैं कि टाइट मिट्टी से, ताकि वो अच्छे से जो उसमें ईंट में गैप होते हैं वो सब भर जाए। तो ये मम्मी भी आ चुकी थी हेल्प करने के लिए, क्योंकि जो अर्घ की तैयारी थी वो सब पूरी हो चुकी थी। तो मम्मी ने कहा था कि मैं तेरी हेल्प कर दूँ, तो मम्मी भी आ गई थी मेरी हेल्प करने के लिए। तो मम्मी और मैंने मिलके फटाफट फटाफट फिर बना लिया था। बनाने में इसको बहुत मज़ा आता है, इसलिए मैं तो बहुत शांति से बैठ के बनाती हूँ। पिछली बार मैंने गीली मिट्टी कुछ ज़्यादा कर दी थी, तो मम्मी मुझे बार बार बोल रही थी कि मिट्टी ज़्यादा गीली मत करना, क्योंकि पिछली बार मम्मी को बहुत दिक्कत हुई थी उसको गीली मिट्टी को बार बार सुखाने में। तो इसलिए मैंने इस बार बहुत कम गीली मिट्टी की थी, ज़्यादा तो पहले सूखी मिट्टी लगाई, उसके बाद मैंने गीली मिट्टी लगाई थी। गर्मी भी बहुत ज़्यादा हो रही थी इस टाइम की छठ सबसे भारी छठ बोलते हैं, जो चैत की छठ होती है। तो इस टाइम गर्मी भी बहुत ज़्यादा हो रही थी, प्लस हम धूप में बैठ के ऐसे छठ मैया को बना रहे थे। तो ये हमारी छठ मैया बन के बिल्कुल रेडी हो चुकी हैं। अब हम इस पर डेकोरेशन करना स्टार्ट करेंगे, वो भी थोड़ा जब सूख जाएगी उसके बाद हम इसकी डेकोरेशन करना शुरू करेंगे। मम्मी छठ मैया बनवा के जा चुकी थी, चली गई थी मम्मी। उसके बाद हम आसपास से थोड़े बहुत जो फूल थे वो हम तोड़ के लेके आए थे, क्योंकि जो ताऊ जी फूल लेके आए थे वो बहुत थोड़े से थे, तो इतने में छठ मैया पूरी नहीं सज पाती। तो जितने भी हमें आसपास फूल मिले वो हम ले आए घर के पास से। तो हमने इसी फूल से काम चला लिया, इसी फूल से हमने इनको तैयार कर लिया। ज़्यादातर वहाँ पे पिंक कलर के रोज़ बहुत सारे थे, रेड कलर के हमें कुछ ही मिले, तो बस हम उन्हीं से काम चला लेंगे। ये हमारी पूरी हालत टाइट हो चुकी थी क्योंकि गर्मी बहुत ज़्यादा थी उस दिन, और हमें धूप में बैठ के ऐसे मतलब फेस की भी पूरी बुरी हालत हो गई थी। तो ये हमने पूरी छठ मैया मतलब ऐसी हमारी तैयार होने के बाद लग रही थी। इसके बाद हमने सोचा कि इस पर कुछ रेड वर्क जो रोज़ के फूल हैं उसका भी हम कुछ डेकोरेशन करते हैं ताकि थोड़ा और लुक आए, क्योंकि वाइट वाइट इतना खिल नहीं रहा था। उसके बाद हम रेड कलर के रोज़ यूज़ करने के लिए सोचा, लेकिन हवा इतनी चल रही थी ना कि ये लग रहा था कि ये भी बड़ी मुश्किल से हम रोक रखे थे, वरना एक हवा आ रही थी और सारे गुलाब की पत्तियाँ उड़ा के ले जा रही थी।
तो ये हम फूल तोड़ के लाए थे जो तो हमने सोचा कि इसकी बाउंड्री बना दे, लेकिन एक बार हवाई सारे गुलाब के फूल हमारे उड़ गए थे। तो फिर हमने बड़ी मुश्किल से उनको कैसे भी करके बेचारे को रखा हमने ताकि वो ना उड़े। इसमें सबसे ज़्यादा हेल्प मेरे जो मामी के बच्चे आए हुए थे, सबसे ज़्यादा हेल्प उनकी थी। उन्होंने मुझे बताया कि दीदी ऐसे करते हैं, ऐसे करते हैं, ऐसे सजाते हैं। तो thank you मैं दोनों छोटे छोटे बहन भाई हूँ। उसके बाद हमने गुब्बारे फुलाए, जो कि हमें गुब्बारे लगाने थे। ज़्यादा गुब्बारे नहीं थे, लेकिन हमें थोड़े बहुत ही गुब्बारे लगाने थे। तो हमने पहले उसको अच्छे से पहले गुब्बारे फुला के उसको धागे में बाँध के और तब हमने लगाया था उनको गुब्बारों को। तो ये हमारी छठ मैया पूरी तैयार हो चुकी है। हमने गुब्बारे वगैरह लगा लिए, हमने केले के पत्ते जैसे तैसे हमें बांधने आए वैसे हमने बाँध दिए और हमारी छठ मैया पूरी तैयार होके ऐसी लग रही थी। ये हमने पानी की तैयारी कर दी थी, पानी अभी नहीं भरा था क्योंकि पानी ताऊ जी आके भरेंगे, तो हमने पूरा तैयार कर दिया था। तो अब हम चले पूजा करने की तरफ। तो ये हमारे ताऊ जी हैं जो अब जो सर पे डाला रख के लेके जाते हैं, तो डाला रख के छत पे लेके जा रहे थे। कोई आदमी या फिर जो घर के बेटे होते हैं वो डाला मतलब अपने सर पे रख के लेके जाते हैं। ऐसा बोलते हैं कि मतलब बहुत शुभ होता है डाला सर पे रख के लेके जाना, तो इसलिए घर के आदमी या फिर बड़े बेटा, कोई भी बेटा हो तो वो डाला सर पे रख के लेके जाते हैं। तो ये ताऊ जी डाला सर पे रख के लेके जा रहे थे और ताई जी उनके पीछे पीछे थी। और अभी हम लोग रेडी हो रहे थे तो अभी हम लोग नहीं आ पाए थे, मम्मी ताई जी या ताऊ जी आ चुके थे क्योंकि अब सूरज भगवान जाने की तैयारी में थे, क्योंकि इसमें डूबते सूरज की और उगते सूरज की पूजा होती है। तो जो सूरज जब डूबने वाला था तो उनकी पूजा करनी थी, तो इसलिए हम लोग मतलब मम्मी ताई जी और ताऊ जी जल्दी आ गए थे क्योंकि बहुत लेट हो जाता। अगर थोड़ी देर बाद आते तो सूरज भगवान जी अपने घर जा चुके होते, तो इसलिए ये दोनों ये सब आ गए थे पहले ही। ये लोग आके इतनी पूजा की तैयारी करते, इतने हम लोग रेडी होके आ जाते। देखिए हमारे फूल कितने सारे तो उड़ उड़ के नीचे गिर गए थे। ये ताई जी की ये है हमारे सूरज भगवान। ये है हमारी प्यारी सी मामी जो कि बहुत ज़्यादा क्यूट हैं और बहुत ज़्यादा मतलब जहाँ पे भी मामी रहती हैं वहाँ पे मस्ती मस्ती होती है बस, क्योंकि बहुत हंसमुख मामी है हमारी सबसे स्पेशल वाली।
तो ये छठ मैया की पूजा के लिए तैयारी ताई जी ने शुरू कर दी थी, जो कि धूपबत्ती अगरबत्ती जो भी दिया था वो जलाना था। और ये हम भी अब रेडी हो चुके हैं। ये मेरी मम्मी की साड़ी थी जो मैंने पहनी थी, क्योंकि मैं जब घर आने घर आने वाली थी तो मैं ज़्यादा साड़ियाँ नहीं लेके आई थी, तो मैंने अपनी मम्मी की साड़ियाँ पहनी थी। और ये हम लोग भी आ गए हैं। ये सबसे क्यूट बेबी है हमारी। अभी जो ताई जी के दो और पोता पोती हैं वो अभी सो रहे थे। और वो होता है ना कि जिस दिन बहुत ज़्यादा काम होता है उस दिन हमारे घर के जो बच्चे होते हैं वो जल्दी से सोते नहीं हैं, बहुत ज़्यादा रोते हैं। तो ऐसे ही सब घर की कहानी है, हमारे घर की भी यही कहानी थी। बच्चे उस दिन बहुत ज़्यादा रो रहे थे, परेशान हो रहे थे, क्योंकि उनको ज़्यादा भीड़ भड़ाक में रहने की आदत नहीं है और एकदम से बहुत सारे लोग देखा तो वो बहुत ज़्यादा परेशान हो रहे थे। तो ताई जी अब हमारी पानी में खड़ी हो गई है, जो हमने बड़े मुश्किल से फुलाया था, तो उसी में हमने थोड़ा गंगा जल में डाल दिया था। तो क्योंकि ऐसा बोलते हैं ना कि गंगा के किनारे छठ पूजा की जाती है, तो इसलिए गंगा का किनारा तो कोई था नहीं, तो हमने इसलिए उसमें ही पानी भर के थोड़ा फूल रख के थोड़ा गंगा जल रख के तो उसी को गंगा मैया मान लिया था। तो गंगा जल में थोड़ा खड़ा होते हैं, तो ताई जी भी हमारी खड़ी हो गई थी। तो ये ताई जी अब हमारे सूरज भगवान को अर्घ दे रही हैं, जो कि डूबते सूरज भगवान को अर्घ दिया जाता है। और हमारी ये क्यूट सी बेबी बैलून में इतना खेल रही थी, इतना खेल रही थी कि ये जब तक ये टूटा नहीं तब तक ये खेलती ही रही। इसने एक दिन में पूरे बैलून की ऐसी तैसी कर दी थी, टूट टाट के एक तरफ। उसके बाद इसने बैलून को छुआ तक नहीं, जब ये बैलून टूट गए बीच में से आधा आधा, उसके बाद नहीं छुआ। जब तक लटका रहा तब तक ये खेलती रही। उसके बाद कहाँ बैलून, कैसा बैलून, कोई फ़र्क नहीं पड़ता बैलून से। तो ये ताई जी हमारी अर्घ दे रही हैं, ताई जी और ताऊ जी दिलवा रहे हैं। हमारे भैया अभी थे नहीं, भैया को कुछ ज़रूरी काम था तो वो अभी ऑफिस में ही थे, तो इसलिए ताऊ जी अर्घ दिलवा रहे थे। ये हमारा छोटा शैतान जो कि मेरी सबसे ज़्यादा मदद कर मदद करता है, ये वाला मेरा भाई है, मामी का लड़का, मेरी बहुत मदद करता है ये। तभी ताई जी जो गंगा मैया होती है, हम गंगा के किनारे जब छठ पूजा करते हैं तो उनकी भी जब पूजा करते हैं, उनके लिए दिया जलाते हैं, तो वैसे ही हम यहाँ पे भी अपने घर पे भी करते हैं, क्योंकि हम उनको गंगा मैया मान के उनके सामने पूजा करते हैं, तो इसलिए हम उनकी भी पूजा करते हैं, उनके लिए प्रसाद वगैरह सब कुछ करते हैं हम।
क्योंकि अर्घ दे चुके थे हम और हमारी पूजा ख़त्म हो चुकी थी, इसलिए हम थोड़ा बैठ के दिया वगैरह जला के थोड़ा देर बैठ के जो गीत होते हैं छठ मैया के, वो मम्मी, मामी, भाभी, ताई जी सब गा रहे थे और मुझे गाने नहीं आते, इसलिए मैं बच्चों के साथ मस्ती कर रही थी। और ये मेरे भाभी का सबसे छोटा बेटा है, जो कि बहुत क्यूट है, बहुत ज़्यादा क्यूट है। ये हमारी छोटंकी बेचारी, बैलून टूटने के बाद इसको बैलून से कोई मतलब नहीं था, ज़बरदस्ती इसके हाथ में बैलून दिया जा रहा था ताकि थोड़ी देर ये खेलती रहे तो हमारी पूजा हो जाए, क्योंकि बच्चे जितने भी फल फ्रूट्स थे उनकी तरफ भाग रहे थे, कितने कोई केला उठा के भाग रहा है, कोई सेब उठा के भाग रहा है, ताकि बच्चे भाग रहे थे कोई बड़ा उठा के उठा के फेंक ना कर दे, इसलिए उनको कोई बैलून दे रहा है, कोई बॉल दे रहा है, ताकि वो इसमें उलझे रहें और ज़्यादा फल फ्रूट्स की तरफ ना भागें।
पूरी जहिया दिलावा के लाला सता जलसा कराई हो।
तो अब सूरज भगवान जी अपने घर जा चुके थे, अब हम नीचे जाने की तैयारी कर रहे थे। तो हमने सारा सामान मम्मी, मामी ये सब उठा के रखने लग रही थी, क्योंकि ताई जी की इस टाइम पे बैटरी बिल्कुल डाउन हो चुकी थी। अब उनकी हिम्मत नहीं थी कि वो कुछ करे, क्योंकि उससे पहले वो अपने पोता पोतियों में इतना बिजी थी, क्योंकि उनके पोता पोती सबसे ज़्यादा ताई जी को यानी अपनी दादी माँ को प्यार करते हैं, तो वो ज़्यादा मम्मी के पास नहीं रुकते, अपनी दादी के पास ही रुकते हैं, तो इसलिए ताई जी ज़्यादा परेशान हो जाती हैं। और यह अच्छा भी है, अपने घर के बच्चे हैं, अपने दादी के पास रहते हैं, तो उनको दादी से ही ज़्यादा प्यार है। तो इसलिए ताई जी जिस दिन व्रत था तो ज़्यादा परेशान हो गई थी, क्योंकि उनको निर्जला व्रत रखना था और वो उनको प्यास भी लग चुकी थी। तो सारा सामान ये पैक हो गया है, अब नीचे जाने के लिए सोच रहे हैं। ताऊ जी को उस टाइम ढूंढा जा रहा था, क्योंकि ताऊ जी हमारे नीचे चले गए थे, तो फिर ताऊ जी को बुलाया गया। फिर डाला वैसे ही जैसे लेके आते हैं वैसे ही लेके जाते हैं, डाला सर पे रख के। फिर ताऊ जी डाला सर पे रख के चल दिए थे। हमारी क्यूट बेबी अपने पापा जी को फॉलो करते हुए उनके पीछे पीछे जा रही थी। अब हम सब लोग भी नीचे चलेंगे। अब हम लोग नीचे आ गए हैं। अब नीचे आके जितना भी डाला में जो सामान था, जो भी अर्घ थे, हम उसको निकाल के और फिर कुछ गीत होते हैं, आपके मर्जी है, जितने भी पाँच ग्यारह जितने भी गीत आते हैं वो गीत गाते हैं। उसके बाद क्या बोलते हैं, बैठ जाते हैं, यानी जो ताई जी है उसके बाद अब आराम करेंगी। फिर कल सुबह जो अर्घ दिया जाता है उसकी तैयारी करके और तब ताई जी आराम करने चली जाएंगी।